सुल्तान पूर जिला उतरी भारत में उत्ता प्रदेश राजे में एक जिला है जिला फैजा बाड डिवीजन का हिस्सा है इसका प्रशासनिक मुख्याले सुल्तान पूर है सुल्तान पूर में विज्थुआ, महावीरन, धोपप, सीताकुन घाट और अधिक जैसे कई एतिहासिक स्थान है क्रिशी लोगों की आजी विका के लिए प्रमुक संसाधन है 14-15 वी शताब्दी के आसपास चोहान राजवान अश्की राजकुनवार शाखा, रन्थंभा और के हमीर देव चोहान के सीधेवन शर्ज होने का दावा करती है साथ ही बांदा गोटीस, राजवार और बाच गोटीस जैसे अन्ने कुलों ने शासन किया है जिला एक नौवी शताब्दी में एक उलेखनी ए घटना उद के बिटिश कबजे के बाद से भी विद्रोह के दोरान सुल्तानपुर में स्थित मूल सैनिकों का विद्रोह थान और जून 1857 को सैनिक विद्रोहों में उठे और उनके दो अधिकारियों के हत्या के बाद स्टेशन को बरखास्त कर दिया गया भाले सुल्तानों जैसे मूल लोगों और जन जातियों ने भी विद्रोहों में लड़ा कला कंकर के लाल प्रताप सिंग और महाराज बरार सिंग राज कुनवार जैसे नेता अन्य लोगों के साथ लड़े और इस कारण से मर गए आदेश बहाल करने पर सुल्तान पुर्चावनी ब्रिटिश सैनिकों के अलगाव से मजबूत हुई थी लेकिन 1861 में इसे पूरी तरह से एक सैनिये स्टेशन के रूप में छोड़ दिया गया था भूगोल संपादित करें इसमें 1713 वर्ग मिल 4437 किमी दो काक्षित्र है मुख्य नदी गोमती नदी है जो जिले के केंदर से गुजरती है और वानजे के लिए एक मूल लेवान राजमार्क सेवा परदान करती है छोटी दाराएं कंदू, पिल्ली, तेनगा और नंद्या हैं उनके चैनल साई में निकलने जिलों के अनावशक पानी के लिए आउटलेट बनाते हैं अपनी साधे उपजाओ भूमे और सेचाई सुविधाओं के कारण इसे क्रिशी महत्व मिला है मुख्य रूप से एक क्रिशी जिला, इसकी मुख्य फसलें चावल, डालें, गेहूं, जोर, गन्ना और थोड़ी सी अफीम होती है